एक गांव में एक औरत निवास करती थी। उसे क्रोध बहुत आता था। उसके अपने क्रोध के कारण वह गांव भर में अलोकप्रिय हो गई। बात बात पे गुस्सा आ जाता था और भला बुरा कह बैठती थी। क्रोध आने के बाद उसे अपने किए पर पश्चाताप भी होता था, पर वह क्या करे, कुछ सूझता ही नहीं था। एक दिन की बात थी, उस गांव में एक साधु आए। उस औरत ने सोचा क्यों न इस क्रोध का निवारण इन्हीं से पूछा जाए। उसने निर्णय किया कि वह अब साधु के पास जाकर सब सच बात देगी ताकि उसके क्रोध का निवारण मिल सके। वह साधु के पास गई और अपना पूरा दुखड़ा कह दिया। साधु ने उसकी पूरी बात सुनी और सुनने के बाद उसे एक दवा से भरी शीशी दी और कहा, जब भी गुस्सा आए तुरंत इसे मुंह में लगा लेना और मुंह मत खोलना, क्रोध पूर्ण रूप से शांत हो जाएगा। औरत ने साधु द्वारा कहे गए कथनों का क्रमशः वैसा ही पालन किया जैसा उन्होंने कहा था। अब जब भी उसे गुस्सा आए तो वो दवा से भरी शीशी अपने मुंह में रख ले। इस तरह कुछ ही दिनों में उसका क्रोध आना समाप्त हो गया। कुछ दिनों बाद वही साधु पुनः उस गांव में आए। अब उस औरत के मन में एक प्रश्न और था, आखिर उस दवा में क्या था कि इतनी जल्द मेरा क्रोध समाप्त हो गया। साधु गांव में आए, महिला उनके पास गई और उनसे यही प्रश्न किया। साधु ने उसे यह बताया कि उसने तो बस उस शीशी में पानी भर के उसे दे दिया था बस, ताकि गुस्सा आने पर भी उसे मुंह में लगाने के बाद कुछ बोले न। गुस्सा बोलने से और बढ़ता है। दोस्तों, गुस्सा हमारे शरीर को खोखला कर देता है। किसी भी समस्या के समाधान के लिए दो क्रियाएं ही बहुत है। एक, एक मधुर मुस्कान, दो शांत बने रहना।